हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आज आप सब के बीश में मैं एक बहुत ही डिलिशियस बहुत ही हेल्दी समर ड्रिंक लेके आई हूं कैस कर सकते हैं यह क्या है यह है आम पन्ना जी हां क्विक मिंटो में बनने वाली रैसीपिल लेके आई हूं जो बिल्कुल शुगर लेस है और बिल्कुल भी महनत नहीं है तो आईए देखते हैं इसको बनाने का तरीका कितना फास्ट हम इसे बनाकर सर्व कर देंगे तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंट्स हम बनाना इसमें मनें ल जीरा पाउडर यह फ्रेशली रोस्टेट जीरा पाउडर है जिसको हमने क्रश कर दिया है यह हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत हेल्प करते हैं फिर एड करेंगे थोड़ा सा ब्लाक सॉल्ट यह हम नॉर्मल सॉल्ट की बजाए यह लें तो यह हमारे लिए बहु आपको डाइजेशन प्रॉबलम है वो भी आपकी सॉल्ट आउट होगी इसके बाद हम लेंगे ब्लाक पिपर पाउडर वन पिंच अब हिसमें हम ब्लाक पिपर थोड़ा सा एड करेंगे यह हमारे डाइजेशन सिस्टम को बहुत अच्छा करेंगी अब मेन इसमें हमारी सम पीज में मेंटली उसको एड करने की जो भी फ्रेश चीजें अवलेबल हैं हमें जरूर यूज करनी चाहिए आपको अगर गैस्टिक इशू रहते हैं या कोई भी प्रॉबलम डाइजेशन की प्रॉबलम होती है तो मेंटली उससे आपकी प्रॉबलम सॉट आउट हो जाए अब हम इन सब को अच्छे से मिक्स करके मिक्सर में डाल देंगे अब मैं इसमें एड करूंगी वन ग्लास ओफ वॉटर यह सिंपल गड़े का पानी है ओविसली यह ठंडा रहता है मैं प्रेश का पानी बलकुल भी प्रिपर नहीं करती हूं वह पानी हमें एक बार तो पीन यह में ठंडा लगता है लेकिन वो शरीर को गर्मी प्रदान करता है अब हम इन्हें मिक्सर में पीस लेंगे यह ध्यान रहे हमें इसे नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा ग्राइंड करना है इसमें हमने राइट मंगो आइज किया है यह देखिए हमारा आम पन्ना बनके तयार है इसे हमने कुछ रागुलर से ज़्यादा ही ग्राइंड किया था इसमें हमने एक कच्छा आम डाला थ अच्छा स्मूद पेस्ट बनके तयारे आईए हमें से टेस्ट कर लेते हैं कि कुछ और नीट तो नहीं है कि वाउ इस परफेक्ट आईए अब हमें से सर्व करते हैं एक ग्लास लेंगे उसमें से पूर कर देंगे स्मिशायड में लीव रखेंगे अब मैंगो स्लाइज से घेकुरेट करेंगे फ्रेंड्स हमने अब इसे सिफ मैंगो चंग्स और मेंट लीव से डाकॉरेशन किया है जिता सिंप्ली हम डाकॉरेट करेंगे फुलता ब्यूटिपुल हगेगा तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको मेरी वेक रेसिपी ट्राय कीजे और अपना फीडबैक देग